हेलो गाइस, होप आप सभी अच्छे होंगे। सो, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आइडियाज़ के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि हमारे पास आइडियाज़ नहीं है, हमें नहीं पता चलता कि हमें क्या एक्सप्लेन करना चाहिए। तो इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना, बिकॉज इसको फॉलो करने के बाद आपके पास आइडियाज़ की कभी भी कमी नहीं आएगी। बिकॉज आपको मैं ऐसी चीज़ें टीच करने वाला हूँ कि आपने हो सकता है पहले इस चीज़ के बारे में सोचा नहीं होगा कि कैसे हम इस चीज़ को स्पीकिंग में यूज़ कर सकते हैं कि जिससे हमारे आइडियाज़ की इंप्रूवमेंट हो सके। सो, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि कौन से कॉमन आइडियाज़ हम यूज़ कर सकते हैं। सो, अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा एंड उस क्वेश्चन के ना सभी स्टूडेंट्स के पास आइडियाज़ होंगे। सो, मैंने अगर आपके पास पोल्यूशन के रिलेटेड पूछ लिया कि पोल्यूशन एक बड़ी प्रॉब्लम है, इसका क्या सोल्यूशन है, तो हमारे पास आइडियाज़ हैं कि हमें ट्रीज ग्रो करने चाहिए, हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए, हम फिर गवर्नमेंट को भी लेकर आएंगे। सो, हर एक स्टूडेंट को इस चीज़ के बारे में नॉलेज है बिकॉज ऐसे ऐसे हमने स्कूल में ऑलरेडी सॉल्व कर दिए हैं। बट इन्हीं ऐसों को क्या हम स्पीकिंग के क्वेश्चंस में यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, बट आपकी कितनी क्रिएटिविटी है, कितना आप इसके लिए एफर्ट्स करते हो, ये मैटर करता है। आपको हर एक स्टूडेंट को एक क्वेश्चन पूछा जाता है, अपने होम टाउन के बारे में डिस्कस करो। बहुत सारे स्टूडेंट्स एक ही लाइन को रिपीट करते रहते हैं, वेरी गुड फैसिलिटीज़। आप इसी चीज़ को इतना एक्सप्लेन करते हो एंड वो आंसर इफेक्टिव नहीं लगता। इसमें क्या आप पोल्यूशन के बारे में कर सकते हो? आप कर सकते हो कि एक दूसरे को लोग सपोर्ट कर रहे हैं, जो हमारे होम टाउन के लोग हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, वो एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं कि कैसे वो जो अभी इतना पोल्यूशन इंक्रीज हो रहा है उसको कैसे कंट्रोल कर सकें। एंड इसी रीज़न की वजह से मुझे मेरा होम टाउन अच्छा लगता है बिकॉज वो सभी एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। अगर वीकेंड की बात आ गई कि लास्ट वीकेंड पे आपने क्या करा, आप कह सकते हो, कह सकते हो कि लास्ट वीकेंड हमें इस चीज़ के बारे में सुनने को मिला कि पोल्यूशन को हम कैसे स्टॉप कर सकते हैं एंड हमने ट्रीज ग्रो करें ताकि हम भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कर सकें। ऐसा अगर आप क्वेश्चन को एक्सप्लेन करोगे, रेलेवेंट भी है एंड इफेक्टिव भी है, बाकी उससे डिफरेंट भी लगेगा। एक बच्चा तो बस यही कह रहा है कि लास्ट वीकेंड पे मैं मूवी देखने गया, सेम लाइंस को रिपीट कर रहे हो एंड फिर कह रहे हो it was very good, doesn't make any sense you know. So make sure कि आप कुछ डिफरेंट यूज़ करो। सो ये तो मैंने आपको छोटी सी एग्जांपल बताई, बट और हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। हम इसी पोल्यूशन को ऐसा नहीं है कि सभी क्वेश्चंस में ऐड करेंगे, कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं हमारे डेली लाइफ के, उनको हम यूज़ करके जो कुछ क्वेश्चंस हैं उनके आंसर हम क्रिएट कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन की बात आ गई कि कोई आपको किसी पोलाइट पर्सन के बारे में बताना है या कोई ऐसा पर्सन जो काफ़ी हार्ड वर्क करता है या सभी की हेल्प करता है, तो उसमें आप ये कर सकते हो कि वो सभी को अवेयर करता है कि अगर हमने इस चीज़ को नहीं रोका तो फ्यूचर में ऐसी ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। उसने बहुत सारी मनी भी डोनेट करी। It's up to you guys कि आप कैसे इसको मैनेज कर रहे हो। आपको मैं ये चीज़ इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज इसको फॉलो करने के बाद आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड मैं हर एक वीडियो में एक चीज़ का ध्यान रखता हूँ कि जो भी मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं वो आपको समझने में भी आसान हो, जब आप यूज़ करते हो तब भी आपको आपको कोई डिफ़िकल्टी ना आए एंड आपका टाइम भी सेव हो सके। सो प्लीज़ आप मेरी वीडियोस को शेयर भी करा करो ताकि बाकियों की भी हेल्प हो सके, बिकॉज मेरा सिर्फ एक ही एम है कि मैं सभी स्टूडेंट्स की हेल्प कर सकूं। बस कितने क्यू कार्ड्स हैं, हमने जितने भी पर्सनस के बारे में बात करना है, फेवरेट पर्सन हो गया या फिर हम कह सकते हैं कि इंटेलिजेंट पर्सन हो गया, सभी में आप ये टॉपिक ऐड कर सकते हो। ग्लोबल वार्मिंग कह सकते हो, क्लाइमेट चेंज कर सकते क्लाइमेट चेंज कह सकते हो। आप 20 सेकंड इसके ऊपर आराम से बोल सकते हो। अगर आपकी होम टाउन है वहाँ पे ये यूज़ कर सकते हो। वीकेंड के रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, ये कर सकते हो। फ्री टाइम भी क्या करते हो, या जब हॉलीडेज होती हैं तब आप क्या करते हो, तब भी आप ये मेंशन कर सकते हो। हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया। एक आपसे ना वो क्वेश्चन हमेशा स्पीकिंग में पूछते हैं आपका ओपिनियन, एंड जब भी आपको कोई ऐसा क्वेश्चन पूछे तो ना आप थोड़ा सा उसमें वैरायटी ऑफ सेंटेंसेस क्रिएट करो। आई पर्सनली बिलीव दैट, है ना, या आप कह सकते हो कि as far as I know, या फिर आप ये भी कह सकते हो and if I talk about this thing I must say, I would say, it can be said that there is no doubt, although का यूज़ कर सकते हो। सो, इतने सारे आपके पास ऑप्शंस हैं, आपको वो क्यों नहीं एग्जाम के टाइम याद आते? बिकॉज आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करते हो। अगर जैसे सपोज करो आपको अभी मैं टीच कर रहा हूँ, आपको अभी तो ये याद है, अगर आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे कुछ टाइम के बाद आप इसको भूल जाओगे, एंड फिर आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो गाइज कि आप अच्छा स्कोर कर सको। आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, फिर ही आपका स्कोर आएगा। सो, मैंने आपको थोड़ा सा तो बता दिया स्पीकिंग के बारे में कि आपने आइडियाज़ कैसे जनरेट करने हैं, बट इसकी और कैसे प्रैक्टिस करनी है। अगर आपको क्वेश्चन पूछा कि do you like chocolates, तो सभी को पसंद है। अगर नहीं पसंद है तो आपके पास एक वैलिड रीज़न भी होना चाहिए कि क्यों नहीं पसंद है, कि अगर आपसे वो वाई पूछ रहा है एग्जामिनर तो आप उसको आंसर कर सकें। जैसा कि मैंने पहले आपको मेंशन करा पोल्यूशन के बारे में, अगर आपके एग्जामिनर ने आपसे क्वेश्चन करा भी आप क्या एक्सपेक्ट करना चाहते हो या कौन से चेंजेस आपके होम टाउन में होने चाहिए, तो वहाँ पे आप डिस्कस कर सकते हो कि इतना ट्रैफिक है उसकी वजह से इतना पोल्यूशन है कि लोगों को एक दूसरे को सपोर्ट करना चाहिए। यार आइडियाज़ की बात ना बहुत छोटी सी होती है, बस कन्फ्यूज़न के चक्कर में आप इन आइडियाज़ को यूज़ नहीं कर पाते। जब मैं ये वीडियो बना रहा था मैंने एक बार भी नहीं सोचा था कि मैं कौन कौन से आइडियाज़ एक्सप्लेन करूँगा। जैसे ही मैंने आप कैमरा स्टार्ट करा, वीडियो ऑन करी, मेरे माइंड में इस तरह के आइडियाज़ आने लगे एंड अब मैंने आपके सामने शेयर करने शुरू कर दिए। ये डिपेंड करता है कि आप में कितना कॉन्फिडेंस है, कितनी आप प्रैक्टिस करते हो। गाइस कि मेरा सेकंड चैनल भी है, अगर आपने वो अभी तक नहीं चेक करा प्लीज़ उसको भी चेक करो, बिकॉज उस चैनल के ऊपर मैं कनाडा स्टूडेंट लाइफ के बारे में डिस्कस करता हूँ। एंड अगर आप कनाडा आ रहे हो, आपको कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, उन चीज़ों के बारे में भी आपको उसी चैनल के ऊपर देखने को मिलेगा। सो प्लीज़ उसको भी सपोर्ट करो। आपको ये भी बता दूं कि स्पीकिंग मेरा फेवरेट मॉड्यूल है। मेरा स्पीकिंग में 7.5 स्कोर रहा था। उसका रीज़न यही है कि मेरे आइडियाज़ अच्छे थे, मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी थी एंड मेरे में कॉन्फिडेंस था। सो, कोई भी और क्वेश्चन हुआ प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। गाइज इतना डिटेल में मैंने आपको बता दिया है, अभी आपको खुद को फिगर आउट करना होगा कि कैसे आप इसको आंसर कर सकते हो।
एक हेल्थ के बारे में बात कर सकते हो कि आप अपनी होम टाउन में ये चीज़ें देखना चाहते हो कि लोग अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, वो एक्सरसाइज के लिए जाएं, मॉर्निंग वॉक के लिए जाएं। लास्ट वीकेंड पे आपने क्या करा, मैं मॉर्निंग वॉक के लिए गया अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ, मुझे काफ़ी अच्छा लगा एंड मुझे फील हुआ कि बॉडी वेट को मेंटेन करना चाहिए, हमें बैलेंस डाइट फॉलो करनी चाहिए। इतने ज़्यादा आइडियाज़ है कि मैं अभी इतने ज़्यादा आइडियाज़ हैं मेरे पास कि अगर मैं एक्सप्लेन करने लगूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सो बट मैंने आपको आइडिया दे दिया है कि कैसे आप अपनी आइडियाज़ को इम्प्रूव कर सकते हो, कैसे इस चीज़ को इम्प्रूव कर सकते हो एंड आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना guys. Thanks for watching this video, have a wonderful day.